एक कविता सुनाता हूं आपको, नीरज की। बहुत ही सुंदर कविता है, क्योंकि जीवन का ये हाल हो रहा है वो अच्छी बात नहीं है। नीरज इसमें कहना चाह रहे हैं कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसके अपने कुछ अरमान होते हैं, फिर आसपास वाले उसको बड़े बड़े अरमान पकड़ा देते हैं और वो दोनों अरमान मिलाकर हर कोई यहाँ एक सपनों की दुनिया बना के बैठा है, अरमानों की दुनिया अपनी बचपन में, है ना। फिर क्या होता है वो भी बता रहे हैं, लेकिन बचपन में बना के बैठा है। एक एक लाइन ध्यान से समझना कि स्वप्न, मैं गाना नहीं गाना भाई, वो भी याद दिलाना पड़ेगा, नहीं तो नहीं चलेगा। में ऐसा है कि हॉस्पिटल का बिल कौन भरेगा? <laughs> और हॉस्पिटल वाले को समझ में नहीं आएगा गाना गाने से कैसे बेहोश हो सकता है। फिर क्या होगा, वहां पर ट्रायल लेगा तो जो आपको ठीक करने वाले वो भी बेहोश हो जाएंगे, तो ये सिलसिला चल पड़ेगा। तो अपने कुछ रास्ते नहीं जाना ना, कभी कभार ठीक है। तो स्वप्न जरे फूल से, स्वप्न जरे फूल से, मित चुबे शूल से, लूट गए सिंगार सभी बाग के बबूल से, और हम खड़े खड़े बाहर देखते रहे, कारवां गुजर गया गुबार देखते रहे। एक उम्र थी जब बच्चे ने अपने सपने भी बनाए थे कि मैं ये बनूंगा वो बनूंगा, प्रोसेस गलत है फिर भी बनाए थे। फिर माता पिता आस पास धर्म ध्यान वालों ने भी पकड़ाए थे, है ना, कि कुंडली नहीं जगाऊंगा ना ये करूंगा, कोई छोड़ता तो है ही नहीं। तो बड़े बड़े सपने और जीवन के 10-20 साल निकले नहीं, तो उसके बाद की हालत बता रहे हैं कि स्वप्न जरे फूल से, फिर रोज एक सपना, जैसे पेड़ पे से फूल खिलता है ना, जर जाता है, फिर रोज एक सपना हर कोई भूलता है कि अब ये नहीं हो सकता छोड़ो, फिर आज ये नहीं हो सकता छोड़ो, आज ये नहीं हो सकता छोड़ो। तो सपने चुने क्यों थे? उस समय होश नहीं था कि कितने पूरे हो सकते हैं। अरे भाई, तीन शौक तीन प्रतिभा, इतने सपने थे जो पूरे हो सकते थे, हजारों समा लिए। तो सपना जरे फूल से, मित चुभे शूल से, लूट गए सिंगार सभी बाग के बबूल से। अब जीवन बाग का बबूल हो गया है। अब बबूल के पेड़ में सिंगार होता ही नहीं है, सूखी सूखी लकड़ियां हैं, सपने सब जल गए।
और हालत ऐसी हो गई कि इसके पहले की समझ पाते कि नींद भी खुली न थी कि हाय धूप ढल गई, पांव जब तलक उठे कि जिंदगी फिसल गई। पहला होश आने से पहले जिंदगी फिसल रही है। सरेंडर कर देते कि अब इस जीवन में कुछ नहीं हो सकता, ये सबसे खराब परिस्थिति है। और वो बहुत जल्दी आ जाती कि बस अब जो है ये है और इसी तरीके से किसी तरह से काटना है, और ये जीवन काटना है ना, ये जीवन का अंत हो गया एक तरीके से। तो वो हम नहीं चाहते, रिवर्स आना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं कि नींद भी खुली न थी कि हाय धूप ढल गई, पांव जब तलक उठे जिंदगी फिसल गई, पात पात जल गए, शाख शाख जल गई, चाहते निकल न सकी पर उम्र निकल गई, चाहते भीतर रह गई, उम्र निकल गई। क्यों निकल गई? क्योंकि 20 साल पढ़ने में दे दिए, फिर 20 साल शादी और बच्चों को दे दिए, और खूब मेहनत करी। जीवन के सबसे गोल्डन पीरियड ये जो 40-50 साल है उसका क्या हाल कर दिया। फिर 50 साल में चाहते एक न निकली, उम्र पूरी निकल गई। गीत अश्क बन गए, स्वप्न हो दफन गए, साथ के सभी दिए धुआं पहन पहन गए, और हम झुके झुके मोड़ पर रुके रुके उम्र के चढ़ाव का उतार देखते रहे। मौत का इंतजार बाकी रह गया, बाकी सब खत्म हो गया। और जब बच्चे थे, अब नीरज कह रहे हैं जब बच्चे थे तब क्या बात थी हमारी, क्या शबाब था कि फूल फूल प्यार कर उठा। 3 साल का बच्चे का हाल देखो जो नीरज कह रहे हैं कि क्या शबाब था कि फूल फूल प्यार कर उठा, क्या स्वरूप था कि देख आईना सिहर उठा, इस तरफ जमीन उठी तो आसमान उधर उठा, थाम कर जिगर उठा और जो मिला नजर उठा। क्या बच्चा था बोले मैं, जब बच्चा था तो ऐसा था। मैं यूं इस तरफ देखूं तो धरती उठ पड़ती थी, उस तरफ देखूं तो आसमान उठ पड़ता था, आईने में देखूं तो ईश्वर दिखता था, और जहां नजर घुमाऊं सेवक दिखते थे, क्या चाहिए बेटा, क्या चाहिए बेटा, क्या चाहिए बेटा। वहां से बढ़कर ये क्या हाल कर लिया मेरे अपना।
क्यों? क्योंकि एक दिन मगर यहाँ हवा कुछ ऐसी चली, है ना, ज्ञान की फैक्ट्रियां लग गई कि लूट गई कली कली, गुट गई गली गली, और हम लुटे लुटे वक्त से पीटे पीटे, सांझ की शराब का खुमार देखते रहे, कारवां गुजर गया गुबार देखते रहे। और अंत में फिर नीरज वापस बच्चों पे आ रहे हैं और ये लाइन सुन लेना कि क्या लिखते हैं ये लोग कि जब बच्चे थे तो प्रकृति ने क्या संभावना दे के भेजा था कि हाथ थे मिले, बच्चे को हाथ थे मिले कि जुल्फ चांद की सवार लूं। ये बच्चे की संभावना थी। यहां तो बीबी की जुल्फ नहीं सुलझ रही है, है ना, हाथ लगाने जाते बाल बिगाड़ेगा क्या? लेकिन बच्चे को तो हाथ थे दिए कि जुल्फ चांद की सवार दूं, होंठ थे दिए कि हर बहार को पुकार लूं, दर्द था दिया गया कि हर दुखी को प्यार दूं, दर्द था दिया गया कि हर दुखी को प्यार दूं, बुद्ध सा हृदय दे के भेजा था कि हर दुखी को प्यार दूं, और सांस तो ऐसी थी कि जब चाहे तब स्वर्ग धरती पर उतार दूं, लेकिन दुष्टों के कारण हो सका न कुछ मगर, शाम बन गई सहर, वह उठी लहर की दह गए किले बिखर बिखर, और हम डरे डरे नीर नयन में भरे, ओढ़ कर कफन पड़े मजार देखते रहे, कारवां गुजर गया गुबार देखते रहे। क्या बात है। तो इन शायरों ने बड़ा कमाल करा है कि बच्चे क्या संभावना लेके आए हैं, वे श्वास ले और स्वर्ग धरती पर न उतर आए। उस बच्चे के हमने क्या हाल कर दिए, हमारे हमने क्या हाल कर दिए कि चाहते निकल नहीं रही है और उम्र निकल गई। सो ऐसा मत करो, तीन चाहत तीन शौक पूरे कर लो।
Deep Trivedi द्वारा लिखित मैं गीता हूं है अमेज़न की नंबर वन बेस्ट सेलर। साथ ही भारत के प्रमुख बुक स्टोर्स में भी मैं गीता हूं है एक बेस्ट सेलर। मैं गीता हूं Bhagavad Gita की Psychology पर संपूर्ण 700 श्लोकों की एक अभूतपूर्व व्याख्या।
अब मैं एक सिंपल बात कहना चाह रहा हूं, मैं खड़े होकर समझाता हूं और उम्मीद है कि सब जने समझ जाएंगे।
जीवन तो हमें बनाना है, न अंडा बेचना बाधा आ रहा है, न शिक्षा बाधा आ रही है। जो बाधा आ रही है मैंने आपको बताई कि आप सामान महंगे में खरीद रहे हो, है ना, और सस्ते में बेच रहे हो, नुकसान कर रहे हो। चीज़ें जो पा रहे हो उसकी कोई कीमत नहीं है, लेकिन उसकी कीमत बहुत ज़्यादा चुका रहे हो, वो आज से अभी से बंद कर लो, वो अभी से बंद कर दो। आपका काम ही नहीं अटक रहा है तो फिर आप क्यों जानना चाहते हो? आपको यहाँ से घर जाना है, रास्ता मालूम है तो किसी से भी पूछने की ज़रूरत नहीं है, है ना। हाँ, फिर जो यंगस्टर है, थोड़े कलाकार हैं, तो कोई लड़की दिख जाएगी तो पूछेंगे, भले अपने को मालूम है, तो चलो इतना हंसते खेलते पहुंच जाओ, पहुंच जाओ, है ना, सब शक्ल से दिख रहे हैं। लेकिन घर जाना है तो पता पूछने की जरूरत नहीं है, पता नहीं मालूम है तब पूछोगे, सिंपल बात है। तो जरूरी हो तो पूछ लो, नहीं तो निकल पड़ो, बीच में कोई गड़बड़ मत करो, अनावश्यक कुछ भी काम मत करो, बड़ी कीमत चुकाओगे, एनर्जी जाएगी। और यहाँ पर जब डेटा होता है ना तो ये पागल हो जाता है, ये इंस्ट्रूमेंट पागल हो चुका है, उसने इसको पागल कर दिया है। अब सवाल ये है कि जीवन का मकसद क्या है। चलो दो लाइन में समझें कि जीवन का मकसद क्या है। जब आप पैदा हुए आपने भी सोचा होगा कि जीवन का मकसद क्या है, क्या चाहते हो आप? बोलो कोई, ईमानदारी से बोलो माइक लेके, बचपन में क्या चाहते थे आप?
दिल खोल के जीना और एक बड़ा काम करना, बस यही मकसद है।
कौन सा बड़ा काम करना?
जो भी आपको जो जो अंदर से आता है डैट्स वही है।
अंदर से आता तो पीछे से बोला,
नहीं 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 वही मेरे मरले का बोलने का मतलब वही था।
नहीं तो आजकल बड़ा काम करने के लिए बहुत जने बहुत लोगों को ढूंढ रहे हैं, है ना। ठीक है,
आप तो समझ ही गए।
तेरी पोल खोल देगा, मैं समझ गया, मतलब मैं ठीक समझा। अबे ऐसा नहीं कहते,
सर हमें कुछ नया करना है कुछ नया खोजना है जिससे सारी दुनिया उसका फ़ायदा उठाए।
वो तो बहुत ज़रूरी है। इसीलिए ये बॉक्स है, ये बॉक्स है, ये बॉक्स है कि नया मिलना यहाँ से है। जो उन्होंने बताया कि ये सत्ता प्रकृति की है, मनुष्य की सत्ता क्रिएट करने की नहीं है, वो इस पॉइंट की है। और क्रिएट इसके थ्रू होगा और ये सबको ऑर्डर देगा तब क्रिएट होगा।
सर वही 500 करोड़ लोग को तो ये दिया है मगर वो आवाज़ नहीं वो सुन नहीं रहे वो।
वही तो
भगवान ने जिस मकसद से भेजा है वो मकसद पूरा करना।
नहीं, बचपन में ऐसा नहीं सोचा था, आज आप समझ गए। ठीक है, मैं भी चाहता हूं कि आप वापस यहां पर आ जाएं, समस्याएं समाप्त हो जाएगी, आप पूरे के पूरे यहां पर हैं, मैटर एंड्स। बोलो।
अपने को पहचानो और जिंदगी में दूसरे को कैसे काम आ सकते हैं, ये दो चीज मेन है।
दूसरे को छोड़ो, अभी मैं कह रहा हूँ बहुत दूर है, अपना काम पहले सेट कर लो। देखो घर भरा होगा ना तो दान कर पाओगे, बैंक में बैलेंस होगा तो चेक फाड़ पाओगे। इसलिए कभी दूसरे पे नहीं आना। हमारे पास सौ प्रतिशत है, फिर दूसरे की तरफ देखना, पहले अपना पूरा कर लो सब जने। ये भी मैं बता रहा हूं, वरना भटक जाओगे।
हाँ, नहीं, लेकिन सर एक है कि सेल्फिशनेस
उसको सेल्फिशनेस नहीं कहते हैं।
नहीं, अब गांधी जी का एग्जाम्पल लीजिए, पूरी जिंदगी उन्होंने 40 साल देश की सेवा में निकाले, तो आज करेंसी पे भी जब तक हिंदुस्तान रहेगा करेंसी पे वो रहेगी।
अब आप गांधी जी का नाम मत लो ना यार, आप गांधी जी का नाम मत लो। सेल्फिशनेस, मैं अपना बगैर किसी को डिस्टर्ब किए उद्धार कर रहा हूँ और मजे में जी रहा हूँ, इसको सेल्फिशनेस नहीं कहते हैं, इसको भगवान का काम करना कहते हैं कि चलो कम से कम एक बंदे की तो अब चिंता नहीं करनी पड़ेगी। समझ गए ना आप? बस, इसलिए आप गांधी जी को बीच में मत लाओ। एक तो मेरे सामने ना बड़े बड़े लोगों के नाम मत लो, फिर मेरे को भी कभी कुछ बोल जाऊंगा तो सबको अच्छा लगेगा।
सर मुझे लगता है कि जियो और जीने दो, ये सबसे बेस्ट फॉर्मूला।
नहीं, वो तो फॉर्मूला नहीं है। आप जीते क्यों हो, आप जीना क्यों चाहते हो, मकसद क्या है?
क्योंकि खुशी, हंसी खुशी से जीना है और सब, और सबको अंटर हमको हमारी वजह से सबको खुशी बट सके, उनकी सेवा हो सके, कुछ सेवा हो कर सके हम लोग दुनिया।
हंसी खुशी जीना है, ठीक है। अभी मैं फिर वही डेविएट हुआ, फिर आप डेविएट हो रहे हो। एक मिनट, ये तुम जो ऊपर से नीचे तक हो वो क्या है? वो बैलेंस है भीतर, बरोबर है। अभी दूसरे की बात छोड़, अब भीतर खुशी है ढाई सौ, बरोबर है। अब उसमें से कितनी तू वापरेगी या कितनी गांव में बांटेगी, तो भैया ढाई सौ खुद के लिए वापर लो बस। जब खुशी बढ़ जाएगी ना तब कोई पूछेगा नहीं कि मुझे खुशी बांटना है, वो अपना बढ़ जाएगी,
ऐसे मैंने अ, मैं एग्जांपल देना चाहती हूँ कि डेढ़ हज़ार लोगों को मैंने एक्यूप्रेशर के ट्रीटमेंट फ्री में ऑफ कॉस्ट दे चुकी हूँ अभी तक, तो मुझे उसमें बहुत खुशी मिलती है और ऐसा नहीं लगता है कि कुछ और अलग से कर रहे हैं, ऐसा नहीं लगता है।
बराबर है। हाँ बस, तो that's the good ना, बस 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 बस, वो हाँ वो खुशी कहते हैं, क्योंकि तुम्हारे में टैलेंट है ट्रीटमेंट देने का और मन है फ्री में देने का।
हाँ,
यस, खुशी बांटी, वो खुशी बांटी, डन, वो खुशी बांटी, यस
थैंक यू.
सर, सर जब हम बच्चे थे तो हमको हमेशा मस्ती एंजॉय करने का मन करता था, तो यही हमारा बचपन में भी ड्रीम था कि जो भी करो फुल एंजॉय करो, फुल मस्ती में रहो, मस्ती ज़्यादा कुछ लाइफ में होनी नहीं चाहिए।
गुड। और अभी
अब सर लाइफ थोड़ा चेंज हो गया है <laughs> बट आपके पास में आके लाइफ में फिर से मस्ती वापस आ गई है सर।
आ जाएगी। अगर मनुष्य को कोई बचा सकता है तो उसके शौक, उसका आनंद, उसकी खुशी, उसकी मस्ती, समझ लेना। अब आप ये हो, हम्म, अब समझ लेना, चाहते आप क्या हो, जरा गौर करना आज के बाद, बोलने की जरूरत नहीं है, सबको मालूम है, बरोबर है। चाहते सब कुछ यहां पर है, है ना? गाड़ी, घर, पत्नी, डिग्री, अवार्ड, बड़ा घर, बड़ी गाड़ी, चाहते हो ना? हाँ हाँ सर। ठीक है, बहुत बढ़िया बात है, बड़ी खुशी हुई मिलके।
Sir हेलो सर, एक्सक्यूज मी, अगर अभी गाड़ी के, अगर आप बोले कि किसी का 99% लोगों को गाड़ी की चाह है कि मैंने अभी देखा है कि आदमी लोगों को रास्ते पे चलने के लिए जगह नहीं है और गाड़ियां कहाँ पे सर पे उठा के लेके जाएंगे क्या आगे चल के, ये हमेशा मैं सोचती हूँ, इसलिए मैं गाड़ी के कभी भी सपना नहीं रखी हूँ।
हाँ
थैंक यू.
तुम तो समाज के तरीके से भी सोचती हो, <laughs> ग्रहणी के तरीके से भी सोचती हो।
तो एनवायरनमेंट का भी ये करना चाहिए ना थोड़ा सा।
हाँ नहीं नहीं, पूरी जवाबदारी अपनी नहीं ना, वो लोग बेचारे अपना काम कर ही रहे हैं ना। <laughs> अभी अपन अपन नहीं, बराबर है, बराबर बराबर है, बराबर है।
तो भगवान कुछ करे इसके पहले हम भी कुछ सोचे।
यहाँ सब जने ईमानदारी से काम कर ही रहे हैं, तभी ये संसार चल रहा है, बराबर है। अभी देखो, चलो आप घर चाह रहे हो, आप गाड़ी चाह रहे हो, फिर बड़ा घर चाह रहे हो, फिर प्रगति चाह रहे हो, मैं मानता हूं, क्योंकि आंख नाक कान और दुनिया ने समझा दिया है कि ये चीजें जरूरी है, मैं भी मानता हूं। आज के जमाने में कोई पहला भगवान है तो वो है रुपया, उसमें किसी भी भगवान को बुरा मानने की जरूरत नहीं है, है ना। और कोई दूसरा भगवान है वो रुपया है ना, उसमें भी किसी को बुरा मानने की जरूरत नहीं है। और कोई तीसरा भगवान है तो वो भी रुपया है। और जिसके पास इतना रुपया है वो सुबह से घर से निकलता है और 20-40 भगवान खरीद के लिए भी आता है। देखो तो भगवान को तो समझ में आ रहा है कि उसका हाल क्या हो चुका है, है ना। रुपये में बिकता है, रुपये से चलता है। तो जो आज की दुनिया है, मैं इनकार नहीं करता कि उसका पहला भगवान रुपया है, उसके बगैर एक कदम भी आगे नहीं बढ़ा जा सकता है। ये आज का जीवन है, और जो आज का जीवन है वही आज का सत्य है, और उस सत्य के साथ भगवान है, बरोबर है, ये बात बराबर है। लेकिन सवाल ये है कि रुपया आए कैसे, चाहिए कितना, सवाल तो कही है ना। अब हिंदुस्तान की हालत देखकर बड़ा कष्ट होता है।
कि 40 करोड़ लोगों के पास खाने को नहीं है, इसी देश में है। हम तो यहाँ बैठे हैं और अपनी समस्याओं की चर्चा कर रहे हैं। एक आध दिन कभी उनको बुलाओ, उनकी समस्याएँ सुनो, यहाँ से सब घर पे नाश्ते हो जाएँगे और अपन तो बढ़िया लाइफ जी रहे हैं। एक ही साइको ट्रीटमेंट में काम हो जाएगा कि यार अपन तो <laughs> वेल सेटल्ड है, कोई तकलीफ ही नहीं है। तो कितनी तकलीफ है। फिर बच्चे भी दो चार एक्स्ट्रा पैदा कर रहे हैं, ये भी तकलीफ है। अब पढ़ाएँगे कैसे? पढ़ने की जरूरत किसी को है तो उनको है, लेकिन पढ़ाएँगे कैसे? काम पे लगेंगे तो घर चलेगा, ये हालत है इस देश की। तो उनकी समस्या को तो साइड में करते हैं, दूसरे स्टेज पे आए कि भाई चलो मिडिल क्लास फैमिली है तो उनके बच्चों को भी करना तो पड़ेगा। हाँ, ये सुविधा है कि उन्हें पढ़ना जरूरी नहीं है, अगर पढ़ने में कैरियर बनाना नहीं है तो उनके पास सुविधा है कि टैलेंट है तो आप उसमें हाथ आजमा सकते हो, ये सुविधा है। बट दो में से एक तो करना पड़ेगा, ये बात तो पक्की है, ठीक है। तो यहाँ तक की तो सब बातें समझ में आती है मेरे को भी, लेकिन बात जो समझ में नहीं आती है वो ये है कि मैं जिसको भी देखता हूं उससे पूछें कि समस्या क्या है, है ना। तो एक तो घर में पत्नी कॉमन समस्या है, पत्नी के लिए पति सबसे बड़ी समस्या है, और ये प्रेमपूर्ण रिश्ता मेरा आज तक समझ में नहीं आ रहा है कि दोनों में समस्या है और आप पार्टी में मिलो, हाथ में हाथ डाल के I am for and you are for me, party में, हाँ, और जैसे ही घर आया हाथ झटका, यूं देखा, सिंपल। तो समस्या एक तो ये है, और दूसरी समस्या यहां पर है, हर आदमी ऐसा सोच रहा है कि यार ये एक बेडरूम का फ्लैट है, वो तीन बेडरूम का फ्लैट हो जाए ना सेट, ये स्कूटर से गाड़ी आ जाए ना तो सेट, ये सोच रहा है। अभी कायदे से वैसी सोचें ज़्यादा दिमाग में आनी नहीं चाहिए, और वो कब आनी चाहिए वो भी बताऊंगा, क्योंकि लाइफ तो सेट करनी पड़ेगी, क्योंकि भगवान पैसा है, है ना। म्यूनिसिपल हॉस्पिटल में भी पैसा नहीं लगेगा, बट ये हिंदुस्तान है, इलाज करवाने के लिए रिश्वत तो लगी जाएगी। तो बात तो वो की वही हुई, समस्या तो गहरी है, और दुनिया के आधे चोर है ना? यही है। और बच्चे वो आधे ट्रेन होने के लिए यहाँ आए हुए हैं कि यार तुम चलते फिरते कैसे कर लेते हो? मतलब हम तो कभी सोचते हैं तो छः महीने लगते हैं, भी नहीं हो। यहाँ तो तुम चलते फिरते हैं, जिसको देखो वो जेब में सौ पाँच सौ टोपी लेके निकलता है, दिखा नहीं पीना ही नहीं, दिखा नहीं पीना ही नहीं, इतने मास्टर लोग। तो इस दुनिया में थोड़ा सा समझो कि आप ये हो, ये बात आप ध्यान में रख लोगे तो भटकोगे नहीं। और हर चीज की एक कीमत चुकानी पड़ रही है, ये बात ध्यान क्यों नहीं रखते हो? आपका एक बेडरूम का मकान है, मैं मानता हूं। मैंने तो दस साल ऐसे गुजारे हैं जब एक बेडरूम के मकान में हम ग्यारह बारह जने रहते थे इसी बॉम्बे में। कभी कोई कष्ट नहीं आया, दूसरे बेडरूम की आवश्यकता नहीं पड़ी। और फिर भी और गेस्ट आ जाते थे तो छत पे सोने चले जाते थे। लेकिन सवाल ये है कि आप जब तय करते हैं कि चाहिए तो किस कीमत पे, यहां पर आप उसी क्षण कोशिश करते पूरे के पूरा मर जाएंगे। ख्याल आते ही मर जाएंगे। ख्याल आया नहीं कि मरे नहीं, कहां मरे? यहां पर। मुझे ये चाहिए, ये यहां से एक ढिशूं करके तीर छोड़ता है, वो इस मन में आके फिट हो जाता है, कितना दुखी है तू, देख तेरे पास ये नहीं है। तुरंत ये भाव आ जाता है, गौर करना। फिर पाने के लिए कष्ट, प्लेटर पे तो है नहीं, तो फिर आठ साल दस साल ये करूंगा, फिर एक बेडरूम बढ़ेगा। आठ दस साल करोगे, बढ़ेगा एक बेडरूम, दस साल यहां मरोगे, अब दस साल बाद जीवन में बचेगा क्या? और इतना कष्ट जब दस साल उठाओगे तो घर में रिश्ते बचेंगे क्या? मुझे ये बताओ। हाँ, जो मैं कह रहा हूं समझ में आ रहा है?
Deep Trivedi द्वारा लिखित मैं गीता हूं है अमेजॉन की नंबर वन बेस्ट सेलर। साथ ही भारत के प्रमुख बुक स्टोर्स में भी मैं गीता हूं है एक बेस्ट सेलर। मैं गीता हूं Bhagavad Gita की Psychology पर संपूर्ण 700 श्लोकों की एक अभूतपूर्व व्याख्या।
आप पूरे के पूरे यहाँ हो, चले जाना यहाँ पर, अंधेरी स्टेशन, चर्च गेट स्टेशन, वो परिवार रहते हैं, सड़कों पे सो रहे हैं बच्चे, छोटे छोटे बच्चे, और दिन भर खेलते हैं। देखना उनकी आंखों में क्या है उनके पास। पांच मिनट देखोगे लगेगा ये तो बादशाह यार, इसके पास कुछ कमी नहीं है। सड़क पे सो रहा है, खेलने को खिलौना नहीं है, पहनने को कपड़ा नहीं है, बादशाह है। ऐसा दौड़ता है, ऐसा खेलता है, कितनी एनर्जी। खाने में क्या मिलता है? कच्ची दाल मिल गई, मिल गई, कहीं से मांगे हुए चावल, चाय जैसे क्या लगा रखा है ये बॉक्स हो आप। तो इस बॉक्स को मार के यहां कुछ चाहिए। इसका अर्थ क्या हुआ कि मुझे अपने को मारकर गाड़ी चाहिए, यानी कि अपने को मार के पतरा चाहिए। और वो पतरा भी किसके लिए? क्योंकि उसके पास है इसलिए। ये कैसा जीवन बना रखा है। मत चलो इस रास्ते, मिलेगा कुछ भी नहीं, थक जाओगे, मिलेगा कुछ भी नहीं। और सब इस रास्ते लगे हैं क्योंकि प्रेशर है। घर में एक आदमी नहीं है, छह आदमी है। और कमाने वाले को हर कोई सुना जाता है, वो बढ़ गया क्योंकि वो कैरम नहीं खेलता है। अभी मेरे मजे देखना यार, वो गाड़ी पे जा रहा है मर्सिडीज में, जो दस साल मेहनत करके मर्सिडीज लाया है ना, वो गाड़ी में बैठता है ना तो ऐसा लगता है कि बंदर बैठा है। और जो स्मूथली स्कूटर लाया है ना, वो जब चलाता है ना मोटरसाइकिल तो ऐसा लगता है कोई शहंशाह आ रहा है। आप फर्क तो समझो, आप किस कीमत पे लाए हो, क्या मजा देगा। तो मरने की बात ही बंद करो। अगर आप आगे बढ़ना चाहते हो तो ये गलत शिक्षा है। इच्छा नहीं करोगे तो मिलेगा कैसे, प्लानिंग नहीं करोगे तो मिलेगा कैसे। जैसे आप प्लानिंग करने में अंबानी और बिल गेट्स हो गए हो, हैं? क्या आपने प्लानिंग किया और मिला? अरे इतनी टफ लाइफ में जी रहे हो, मैं दर्द जानता हूं, जहां कमाना मुश्किल है और बगैर कमाए चल नहीं सकता। पहला, दूसरा, तीसरा, सौवा, सारी चीज, सारा भगवान पैसा है, लेकिन वो इस तरीके से तो नहीं मिलेगा, न इस तरीके से गाड़ी चलेगी। अपने को मारने वाला प्रकृति से कुछ भी सप्लाई नहीं पाएगा।
और जो अपने लिए जिएगा वो प्रकृति से सब कुछ पालेगा, फिर उसे एक कमरा, दो कमरा, तीन कमरा नहीं कहना पड़ता है। सो दो बातें समझ लेना। मैं एक फ़र्स्ट क्लास वाक्य बोलता हूं, सारे महान लोगों के जीवन का सार है, है ना। और फिर नीरज की एक कविता है, लेकिन वो कविता नहीं पढ़ता हूं मैं, कि खुशी खोजने जो निकला वो चमन लेके लौटा, लेकिन जो प्यार को खोजने निकला वो न तन लेके लौटा न मन लेके लौटा। तो आप इस प्यार को खोज लो, इस प्यार से जितना मिल जाए उतना ही लो, उतने में ही मजे लो, उतना ही जीवन जियो। एक बात पक्की हो गई कि आपका जीवन मजे में होने की गारंटी हो गई। मैं अपने शौक और अपनी प्रतिभा में घूम रहा हूं, कुछ तो मिलेगा। अच्छा, मिलने के लिए मुझे कष्ट नहीं उठाना पड़ रहा है, तो जो और जितना मिल रहा है उसका मजा ही तो लेना है फ्री में, क्योंकि फ्री में मिला है। आपने कष्ट उठा के कुछ पा भी लिया, अपने को मार के पा भी लिया, तो मजा नहीं दे रहा है और मजा देगा भी नहीं, क्योंकि जब तक आपके हाथ में फ्लैट आएगा दस साल बाद, तब आपका भीतर का मन आपको चिढ़ाएगा, बेटा दस साल कितना कष्ट उठाया, ले फ्लैट आ गया, अब मजा लेके दिखा। आपको भी लगेगा महंगा सौदा हो गया यार, तीन तो बीमारियां लग गई और थक गए, इसका क्या मजा लेंगे। और तब तक आपस में रहते रहते इतने स्ट्रेस हो गए मियाँ बीवी में कि बात ही नहीं हो रही है, हर तीसरे दिन डाइवोर्स कब लेंगे, अभी क्या करोगे नए फ्लैट का, इतने कष्ट में आएगा नया फ्लैट मजा नहीं देगा। इसलिए इन सब चक्करों में मत उलझो, जो उलझा रहे हैं आप मत उलझो, दौड़ा भागी मत मचाओ। आपके लिए आप कीमती हो, ये सामान के भरोसे आपका जीवन नहीं है, इसको नकार लोगे आप बड़े बन जाओगे। लाओस से हमेशा कहते हैं कि महान बनाने वाली और महान सफलता दिलाने वाली शिक्षाएं ऐसा लगता है पीछे ले जाएगी, और इसलिए मूर्ख लोग उन शिक्षाओं को सुनते नहीं हैं और बर्बाद हो जाते हैं। लेकिन दो चार ज्ञानी जो उसमें मान लेते हैं वे महान भी हो जाते हैं और सफल भी हो जाते हैं। सो आपका ये बॉक्स बिगड़ा, उसके बाद में आपको कुछ मिलने वाला नहीं है। बुद्धि अहंकार की ताकत है, शैतान की ताकत है, लेकिन शैतान को जो कुछ भी मिलता है बड़ा कष्ट उठाना पड़ता है, नंबर वन। मिलता है नहीं मिलता है गारंटी नहीं है, नंबर टू। और मिलने के बाद मजा आने का तो सवाल ही नहीं उठता है। जबकि यहां से कम मिले ज्यादा मिले, मिलने में कष्ट नहीं, मजा आने की फुल गारंटी।
जीवन सेट है। और जब तक ये बॉक्स सेट है, प्रकृति की ओर से कोई भी वंडर कभी हो सकता है। और प्रकृति जब देती है ना, छप्पर फाड़ के देती है। वो कभी एक फ्लैट, दो फ्लैट, एक गाड़ी, ये इतना छोटा नहीं सोचती। और लेकिन वो उसी को देती है जो कष्ट नहीं उठा रहा है। जो कष्ट उठा रहा है, अब वो तो कष्ट उठाने का आदी हो गया, उठाने दो यार, कौन देखता है। लेकिन जो कष्ट नहीं उठा रहा है, हर हाल में खुश है। इसीलिए कहते हैं, मेरे ख्याल से दिलीप कुमार की पिक्चर सगीना का गाना है, किशोर कुमार ने गाया है। पहली बार किशोर कुमार ने दिलीप कुमार के लिए गाया वो गाना है कि ऊपर वाला जब भी देता, पूरा छप्पर फाड़ के देता, और किसको देता? नंग धड़ंग दुर्बलों को बड़ी बड़ी दूरबीनों से ताड़ के देता है ना। ऊपर वाला ये देखता है कौन सबसे ज्यादा गरीब है, हाँ, कौन पहनने कपड़े नहीं है फिर भी मजे में है, या एक और मिल गया, एक और मिल गया, आजा आजा आजा। और फिर यहाँ देखता है इसके पास गाड़ी है, घर है, कष्ट है, जो है तो भी छीन लो, इससे भी छीन लो, छीन लो, हाँ। और फिर अचानक एक लड़का पेट्रोल पंप पे पेट्रोल भर रहा है, हाँ क्या मजे में, देखो चेहरे की लाली वो की वही, छोटी सी उम्र में गाल इतने फूले हुए, क्या नाम है इसका? सर धीरू भाई अंबानी है। हाँ, दो दो इसको, दे दिया। और पेट्रोल पंप पे पेट्रोल भर रहा है तो धीरू भाई अंबानी बना दिया। तो ऊपर वाला जब भी देता छप्पर फाड़ के देता, वो नीचे नीचे में ये सब झमेलों में नहीं पड़ता। मनुष्य कितनी भी ताकत लगा ले तो एक बेडरूम दो बेडरूम, वो बोलता है यार एक बॉम्बे तेरा हो गया, <laughs> वो बेडरूम में नहीं सोचता है ये न्यूयॉर्क तेरा हो गया, जा ले जा। <laughs> वो कहाँ एक बेडरूम में एक बेडरूम, इतनी दूर से दिखता नहीं है ना बेचारे को, एक बेडरूम दो बेडरूम। <laughs> वो ऑयल की सारी फैक्ट्री तेरी हो गई, <laughs> जा। मैं आपको जीवन का सच्चा गणित बता रहा हूं, आप खुश हो, मैं कष्ट उठाकर पत्थर कंकर लोहा लंगर खरीदूं, कष्ट उठाकर, ये सामान्य बुद्धि से पचने वाली बात नहीं है। है?
है ना? इसके बजाय ट्रेन में बैठ के वहीं पहुंच जाऊं जहां पहुंचना है, ये बुद्धिमानी की बात है कि उनतीस दिन कष्ट नहीं उठाया, तीसरे दिन ज्यादा मजा ट्रेन में जाने का आया। ए भीड़ भड़का हो, हंगामा, चलो और राजधानी का खाना भी खा लिया, हर स्टेशन पे भी कुछ ना कुछ खा लिया, है ना। गाड़ी में तो झगड़ा हो जाता है, एक बोलता है यहाँ रोक, दूसरा बोलता है यहाँ नहीं रोकूंगा, तीसरा बोलता है वहां क्यों रोकी, अरे अपने ट्रेन में जाओ, उसकी मर्जी से रुकेगी, पहुंच जाएंगे। सो कम में कष्ट पाके कुछ भी आप ले रहे हो, वो अपने को मार रहे हो। और आदमी अपनी कीमत पे पत्थर लोहे चुन रहा है, वो आदमी बुद्धिमान नहीं है, वो आदमी कभी बड़ा नहीं बन सकता। जो थोड़ा बहुत पाएगा उसमें भी कष्ट पाएगा। इसलिए आप गौर से देख लेना कि जिन्होंने अहंकार के बल पर कुछ पाया भी है, वो बीमार भी हैं, कष्ट में भी हैं, दुखी भी हैं, न शौक पूरे हो रहे हैं, न जीवन में हंसी है, घर में सिर्फ ककराहट है, संबंध है नहीं। ये एक नहीं हजार केस में देख लेना। लेकिन जिसने भगवान के साथ रह के पाया है, उसको कम मिला ज़्यादा मिला, वो मज़े में है। सो अपनी कीमत पर आप पाना चाहते हो, ये मुझे मंजूर नहीं है। अपने को बचा लो, इतने में गुजारा हो जाएगा, और इतने में गुजारा होगा तो फिर भगवान की निगाह जाएगी। रोने वालों को वो देखता नहीं है, जिसके पास कमी है उसको वो भिखारी कहता है, और भिखारियों को कभी कोई मर्सिडीज दे आया, सबसे छोटा <laughs> सिक्का निकाल के। तो भिखारी बनोगे तो भगवान आ भी जाएगा तो ढूंढेगा, फिर नहीं होगा तो असिस्टेंट को बोलेगा दस बीस पैसे वाला को निकालना यार, फिर हाथ में पकड़ा देगा। और ढंग का आदमी मिलेगा तब जाके बोलेगा ऑयल की फैक्ट्री तेरी, ये तेरा, वो तेरा, तो आपको क्या चाहिए सोच लो, भगवान मिले तब भी, ठीक है ना। तो भिखारी मत बनो, क्लियर? हाँ,
Deep Trivedi द्वारा लिखित मैं गीता हूं है अमेज़न की नंबर वन बेस्ट सेलर। साथ ही भारत के प्रमुख बुक स्टोर्स में भी मैं गीता हूं है एक बेस्ट सेलर। मैं गीता हूं Bhagavad Gita की Psychology पर संपूर्ण 700 श्लोकों की एक अभूतपूर्व व्याख्या।
हम भीतर हैं, हम मजे में हैं। मेरा एक बेडरूम का घर है और मैं मजे में हूं, और फिर थोड़ा सा काम चोर हूं, दो बेडरूम का बनाऊंगा, फिर फर्नीचर बनाने का, फिर एक नौकर एक्स्ट्रा रखने का, फिर खर्चा ज़्यादा। हाँ, आप इतना ही सोचोगे ना, काम चोरी पे निगाह रखो, बड़ा बड़ा प्यारा गुण है ये। तो आपको एकदम से ना बड़े बड़े भाव, संतोष, शांति, आनंद तुरंत आ जाएगा।
काम चोरी महान गुण है। कई लोग आते हैं ताव पर चढ़ाने ना, चलो वो अंबा का दरबार है, डेढ़ सौ किलोमीटर पैदल जाते हैं। भाई मैं तो काम चोर हूँ, तू आएगा तब मिलेंगे। तो फिर वो आता है, सांस फूल गई थी, बीमार हो गया था, दो दिन अस्पताल में भर्ती था और आप यहाँ मजे में हो। काम चोरी बचा लेगी, नहीं चाहिए बाबा तीन बेडरूम का मकान, तो उसके लिए वो बोलेगा दिन में चार घंटे एक्स्ट्रा काम करना है। कितने साल? दस साल। दस साल चार घंटे एक्स्ट्रा काम, दो बेडरूम ज़्यादा, ओ वाह वाह कितना मजा आ रहा है देखें, अरे बहुत मजे हूँ बाबा। तो काम चोरी परम धर्म है, क्योंकि अपने को संभाल के रखोगे तो बचोगे। जान है तो जहान है, जान निकल गई तो सब कुछ निकल जाएगा। आप में हमेशा एनर्जी रहेगी। उसका फायदा ये है कि अगर मैं अपनी एनर्जी वेस्ट नहीं कर रहा हूँ बेकार के काम में, बेकार की भागा दौड़ी में, दस साल बाद, बीस साल बाद, अबे तू बीस साल बाद की बात कर रहा है, सीन ऐसा हो जाए कि बीस साल कमाया मैंने, फ्लैट का पोजीशन आने का था, मेरा हो गया एक्सीडेंट, और ये भी बच्चे मजे ले रहे हैं। बीस साल किसने देखे हैं? और आजकल के भी बच्चे बोल भी सकते हैं राइट टाइम पे टपक गया। <laughs> तो ऊपर बैठे बैठे दुख होगा कि ये क्या करा मैंने यार। <laughs> तो इतना लंबा मत सोचो, क्या इससे तो काम चोरी, भाई मैं मजे में हूं बस। हमेशा फकीर का गुण अपनाओ। फकीर को बेचारे को वो हाथ यूं करे और कोई सूखी रोटी भी डाल जाए तो बोले आज का काम निपटा, I am king till afternoon. <laughs> फिर आफ्टरनून में फिर लफड़ा खड़ा हो जाता था, तो फिर माई भाई भाई, फिर माई भाई भाई ने कुछ दे दिया इवनिंग तक राजा। और फिर इवनिंग में कुछ नहीं आया तो गड़बड़ नहीं, पेट अच्छा रहता है ना, खाओ तो सो जाता है, चबाने से तकलीफ होती है। नहीं नहीं, काम चोरी कहाँ चबाने का अपने को, पानी के साथ निकल। <laughs> तो जो मैं कहना चाह रहा हूं आपको प्रेम से ये है कि कष्ट उठा रहे हो उसके बदले में कुछ भी मिल रहा है वो लेने लायक नहीं है। कष्ट किसको कहते हैं? तो जीवन को इस तरीके से मत फंसाओ। आठ घंटा पसंद का काम करोगे तो इतना मिल ही जाएगा। अपने को बचा के रखोगे तो आप में वो ताकत रहेगी कि जब opportunity आएगी तब आप परफॉर्म करके बहुत आगे बढ़ जाओगे। थकेले रहोगे, कष्ट में रहोगे, मरेले रहोगे, छोटा सोचोगे एक से दो बेडरूम का तो होने वाला नहीं है, ऐसा कभी नहीं हुआ है। सड़क पे घूमने वाला सीधे तीसरे दिन आसमान पे बैठा मिला है। यही कुदरत की एक रचना है, तीसरी कोई रचना ही नहीं है यहाँ।
और ये सारा इतिहास देख लो, बरोबर है? तो डन। तो अपने को मार के बाहर के जगत की मायाएं कलेक्ट करके नहीं लाओगे, मैटर एंड, है ना? जो है उसमें हम खुश हैं, बात खत्म। शैतान के चक्करों में फंसो ही मत, शैतान बहुत उलझाएगा, ये नहीं है तेरे पास, वो नहीं है तेरे पास, ये कष्ट उठा, वो कष्ट उठा, आज मेहनत कर, कल मेहनत कर। और बेचारे मेहनत कर करके कर करके पचास साठ के होते हैं, तो डॉक्टर कहता है देखो तुम्हारा बीपी, डायबिटीज, सुनो जवारे की रोटी खाओ, सलाद खाओ, एक कोने में पड़े रहो। अरे बोले तो मैंने चालीस साल मेहनत क्यों करी? और फिर उसी के सामने बच्चे जिन्होंने मेहनत नहीं करी है वो घर में एक एक रूम में कब्जा करके बैठ जाते हैं, और बढ़िया फिर एकदम पूरी भाजी आने दो ना, वो आने दो ना, वो खा रहे हैं और अपन देख रहे हैं। तो ऐसी बेवकूफ़ियों में फंसो ही मत, थक जाओगे। इसलिए अपन कमाएंगे तो हलवा पूरी स्ट्रेट अंदर जाएंगे, है ना? तो इसलिए अपना हाल कभी ऐसा नहीं करेंगे कि अपने को सलाद पे आना पड़ जाए, तब हलवा पूरी कमाना।
Deep Trivedi द्वारा लिखित मैं गीता हूं है अमेज़न की नंबर वन बेस्ट सेलर। साथ ही भारत के प्रमुख बुक स्टोर्स में भी मैं गीता हूं है एक बेस्ट सेलर। मैं गीता हूं Bhagavad Gita की Psychology पर संपूर्ण 700 श्लोकों की एक अभूतपूर्व व्याख्या।